Namashkar Dosto, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस video के द्वारा हम सीखेंगे कि किस प्रकार से हमारे घरों में इस्तेमाल की जाने वाला Table fan होता है उसका wiring कैसे किया जाता है। ठीक है, तो जो हमारा Table fan होता है दोस्तों, उसका जो मेन पार्ट होता है उसके बारे में देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, जो हमारा Table fan होता है उसका सबसे मेन पार्ट होता है उसका मोटर। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा Table fan का मोटर है। ठीक है, अब जो हमारा Table fan होता है उसमें आप एक switch भी देखते होंगे। ठीक है, इस switch को प्रेस करके हम फैन को चालू करते हैं और उसके स्पीड को भी कंट्रोल करते हैं। ठीक है, उसके बाद देखिए दोस्तों, जो हमारा मोटर होती है उसके स्पीड को कंट्रोल करने के लिए उसके अंदर में एक Resistance लगाया जाता है। उसके बाद यहाँ पर एक capacitor भी लगा होता है। ठीक है दोस्तों, अब देखिए, अब जो हमारा फैन है उसके अंदर पावर सप्लाई को लेके जाने के लिए एक प्लग टॉप का इस्तेमाल किया जाता है। तो इन्हीं पांच इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट का इस्तेमाल करके हमारा Table fan बनता है। ठीक है, अब देखिए दोस्तों, ये जो हमारा मोटर है इस मोटर के अंदर से तीन वायर बाहर में आए हैं। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो ब्लैक, ब्लू और रेड कलर के बाहर वायर आए हैं। ठीक है, अब इन्हीं तीनों वायर में हमें capacitor को कनेक्ट करना है और पावर सप्लाई को भी कनेक्ट करना है। ठीक है, अब यहाँ पे हमें सबसे मेन चीज़ यानी कि ध्यान रखने वाली बात ये होती है कि हमें किस वायर में फेज सप्लाई, किस वायर में न्यूट्रल सप्लाई और किस वायर में हमें capacitor को कनेक्ट करना है। ठीक है, यदि यहाँ पे आप connection गलत कर देते हैं तो आपका मोटर जल भी सकता है। ठीक है, तो इसके लिए आपको यहाँ पे मोटर का winding का connection कैसे किया जाएगा उसके बारे में नॉलेज होना आवश्यक है। तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे wiring करेंगे। दोस्तों, ये जो हमारा मोटर है इसका connection करने से पहले आपको ये मालूम होना चाहिए कि ये जो हमारा मोटर है इसका जो winding है उसका connection किस प्रकार से किया गया है। ये हमारा मोटर का इंटरनल winding का connection है। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों, ये हमारा रोटर हो गया और ये हमारा स्टार्ट winding और ये हमारा रन winding. ठीक है, ये जो हमारा मोटर होती है इसके अंदर दो winding किया जाता है, स्टार्ट winding और रन winding. ठीक है, अब जो हमारा स्टार्ट winding होती है और जो रन winding होती है इनको आपस में शॉर्ट कर दिया जाता है, यानी कि एक सिरे को आपस में हम शॉर्ट कर देते हैं। ठीक है, अब हमने जहां पर शॉर्ट किया वहां से एक वायर को कनेक्ट करके एक वायर को निक-, बाहर निकाल देते हैं। ठीक है, ये वायर निकला है, देख सकते हो आप ब्लैक कलर का। ठीक है, तो ये हमारा वायर बाहर निकल गया। ठीक है दोस्तों, उसके बाद देखिए यहाँ पे हमारे पास दो और सिरे बच गए। ठीक है, तो यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके हम बाहर निकाल देंगे और इस सिरे से भी एक वायर को कनेक्ट करके बाहर निकाल देंगे। ठीक है, कुल मिला के हमारे पास तीन वायर बाहर में मिल गए। ठीक है दोस्तों, अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे तो मैंने आपको दिखा दिया कि किस प्रकार से वायर बाहर लेके आए हैं। ठीक है दोस्तों, ये जो हमारा वायर बाहर आया है इसको हम देख के ये नहीं बोल सकते कि कौन सा हमारा कॉमन वायर है, कौन सा रन और कौन सा स्टार्ट वायर है। ठीक है, तो इसके लिए आपको मल्टीमीटर का सहायता लेना पड़ता है। ठीक है, तो अब आप क्या करोगे, मल्टीमीटर के द्वारा सबसे पहले तो आर और बी के बीच में Resistance को मेजर करोगे। ठीक है, यहाँ पर मैंने जब Resistance मेजर किया तो हमारा Resistance 240 आ गया। ठीक है, यहाँ पर हमने माना है कि 240 Resistance आ गया। ठीक है, उसके बाद मैं क्या करता हूँ कि जो हमारा ब्लैक वायर है और जो ब्लू वायर है उसके बीच में Resistance को मेजर करता हूँ, ठीक है। तो उसका Resistance 210 आ गया। यहाँ पे मैं एक्चुअल वैल्यू नहीं बता रहा हूँ, ठीक है, मैं एग्जांपल के लिए आपको यहाँ पे लिख के बता रहा हूँ, ठीक है दोस्तों। उसके बाद मैं क्या करूँगा कि जो हमारा रेड वायर है और जो ब्लू वायर है उनके बीच में Resistance को मेजर करूँगा, ठीक है। यानी कि मल्टीमीटर के प्रोब को एक यहाँ पे कनेक्ट कर दूंगा और दूसरे को यहाँ पे कनेक्ट कर दूंगा, ठीक है। और उसको कनेक्ट करने के बाद जो Resistance आएगा वो 450 के लगभग आएगा, ठीक है। यहाँ पे जो हमारा Resistance है वो 450 क्यों आया, क्योंकि देखिए दोस्तों यहाँ पे दो winding का Resistance सीरीज में आ गया, ठीक है, तो इसलिए Resistance ज़्यादा आ गई है, ठीक है। और यहाँ पे सबसे कम आया है 210। ये क्यों कम आया, क्योंकि हम यहाँ पे केवल इस वायर और इस वायर यानी कि रन winding का Resistance को मेजर किए, ठीक है। और यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा आया है तो ये हमारा स्टार्ट winding का Resistance हो गया, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, जो हमारा रनिंग winding होती है उसका Resistance सबसे कम होता है और स्टार्टिंग winding का थोड़ा सा ज़्यादा होगा रन winding से, ठीक है। और सबसे कम winding का Resistance हमारा कॉमन टर्मिनल का होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना, जो Resistance आपने मेजर किए थे, ठीक है, उसमें आपको देखना है कि सबसे ज़्यादा Resistance किसका है। यहाँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों, जो हमारा रेड वायर था और जो ब्लू वायर था उसका Resistance सबसे ज़्यादा है, ठीक है, यानी कि 450, ठीक है। तो ये दो वायर जो है हमारे रन winding और स्टार्ट winding के हो जाएंगे, ठीक है। अब इसमें कौन सा वायर नहीं है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पे ब्लैक वायर नहीं है, ठीक है, यानी कि हमने केवल रेड और ब्लू वायर का Resistance को मेजर किया है, ठीक है। तो जो वायर यहाँ पे नहीं है वो हमारा कॉमन वायर हो जाएगा, यानी कि ब्लैक वायर हमारा कॉमन वायर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप केवल कॉमन वायर को पता कर लीजिए, उसके बाद मैं आगे बता दूंगा कि आप स्टार्ट winding और रन winding का connection कैसे करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमें मालूम चल गया कि जो हमारा ब्लैक वायर था वो हमारा कॉमन वायर है, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों। हमारे घरों में इस्तेमाल किए जाने वाला जो फ़ैन होती है उससे रिलेटेड दो वीडियो ऑलरेडी मैं बना चुका हूँ, ठीक है। पहले वीडियो में मैंने एक्सप्लेन किया हूँ कि किस प्रकार से हम ceiling fan का wiring करते हैं और दूसरा हमारा जो Air Cooler होता है यानी कि Water कूलर होता है उसका connection किस प्रकार से किया जाता है। दोस्तों यदि आप उन दोनों वीडियो को देखना चाहते हैं तो उन दोनों वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट है इनका connection करना है। तो connection करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे कि जो हमारा कॉमन वायर है यानी कि ब्लैक वायर, ठीक है, इस वायर में हम न्यूट्रल सप्लाई को लाके डायरेक्ट कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, न्यूट्रल वायर जो था उसको लाके सीधा कनेक्ट कर दिया, ठीक है। ये जो हमारा प्लग टॉप होता है दोस्तों उसका जो लेफ्ट हैंड साइड पिन होती है यानी कि ये वाले पिन, इसमें हमेशा न्यूट्रल कनेक्ट होता है, ठीक है। तो यहाँ से हम एक वायर को कनेक्ट करके ब्लैक वायर के साथ कनेक्ट कर दिया, यानी कि कॉमन वायर के साथ कनेक्ट कर दिए, ठीक है। अब यहाँ पे हमारे पास दो वायर बच गए हैं, ठीक है। तो ये जो दो वायर होते हैं उसमें हमें capacitor को कनेक्ट करना पड़ता है। तो मैं यहाँ पे सिंपली capacitor को कनेक्ट कर दिया, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो हमारा ब्लू वायर था और जो रेड वायर था उनके बीच में मैंने capacitor को कनेक्ट कर दिया, ठीक है। तो हमारा तीनों वायर का connection कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, जो हमारा प्लग टॉप है उसका जो फेस वाली टर्मिनल है, ठीक है, उस टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और जो हमारा switch है उसका जो स्टॉप पुश बटन है उसमें कनेक्ट कर देंगे, ठीक है, यानी कि रेड पुश बटन के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। यहाँ पर मैंने कनेक्ट कर दिया, ठीक है।
अब यहाँ पे जो हमारा Resistance है इसको इन तीनों switch के साथ कनेक्ट करना है। तो मैं क्या करता हूँ दोस्तों, देखिए ये हमारा एक नंबर स्पीड हो गया, ये दो नंबर और ये तीन नंबर स्पीड हो गया, ठीक है। एक नंबर स्पीड में क्या होगा दोस्तों, हमारा जो फैन होगा वो सबसे लो स्पीड पे घूमेगा, ठीक है। दो नंबर पे मीडियम स्पीड पे घूमेगा और तीसरे नंबर पे हाई स्पीड पे हमारा जो फैन है वो घूमेगा। तो यहाँ पे हमारा जो फैन है उसको लो स्पीड का connection करना है। तो जो हमारा पहला नंबर का switch है उस switch से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और उसको ले जाकर Resistance के पहले टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे मैंने इसको कनेक्ट कर दिया, ठीक है दोस्तों। सेम टू सेम अब क्या करेंगे, जो दूसरा switch है उसमें से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और उसको ले जाके बीच वाले टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। उसके बाद अब ये जो हमारा switch का तीसरा टर्मिनल है इसमें से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके Resistance के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। यहाँ पर मैंने तीनों टर्मिनल को यहाँ पे कनेक्ट कर दिया, ठीक है दोस्तों। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, देखिए ये जो हमारा switch है इस switch में जो हाई स्पीड वाली पुश बटन है, ठीक है, ये वाली यानी कि तीन नंबर वाली, ठीक है, इस टर्मिनल से हम एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके रनिंग winding और जो स्टार्टिंग winding है उसकी एक winding के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है दोस्तों। अब देखिए अब यहाँ पे जो हमारा फैन का connection था वो कंप्लीट हो गया, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे जो हमारा फैन था उसको न्यूट्रल सप्लाई डायरेक्ट मिल गया और फेज सप्लाई यहाँ से घूम के जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे हमारा जो फैन है वो कैसे काम करेगा एक बार देख लीजिए। यदि हमें फैन को चालू करना है तो हम क्या करेंगे कि पहले switch को प्रेस करेंगे, ठीक है। पहले switch को प्रेस करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे जो हमारा फेज सप्लाई है वो इसके साथ कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और पावर सप्लाई क्या होगा, यहाँ से फ्लो होते हुए यहाँ तक चली जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पे Resistance लगा हुआ है, ठीक है। तो Resistance क्या करेगा, वोल्टेज को ड्रॉप करेगा, ठीक है। अब वोल्टेज को ड्रॉप करने के बाद यहाँ से आउटपुट निकलेगा और ये सीधे ही हमारे फैन के में चला जाएगा, ठीक है। अब जो हमारा पावर सप्लाई जाएगा उस पावर सप्लाई के हिसाब से हमारा फैन रोटेट करेगा, ठीक है। अब यदि दोस्तों यहाँ पे हमारा जो फैन है वो रॉन्ग डायरेक्शन में घूम रहा है, यानी कि अपोजिट डायरेक्शन में घूम रहा है, तो उसके लिए हम क्या करते हैं कि ये जो हमने वायर यहाँ पे कनेक्ट किया था, ठीक है, उसको यहाँ से रिमूव करके दूसरे वायर के साथ कनेक्ट कर देंगे, यानी कि ब्लू वायर के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। इन दोनों वायर में फेज सप्लाई को इंटरचेंज करने पे हमारा जो फैन है उसका डायरेक्शन चेंज हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए, अब यदि मैं सेकेंड पुश बटन को प्रेस करता हूं तो क्या होगा, पावर सप्लाई यहां से जाएगी और इतना ही Resistance लाइन में रहेगा, ठीक है, ये वाला बाईपास हो जाएगा। तो इतना Resistance रहने पे क्या होगा, हमारा जो फैन है उसका स्पीड थोड़ा सा बढ़ जाएगी, ठीक है। उसके बाद जब मैं हाई स्पीड वाले पुश बटन को प्रेस करता हूँ तो क्या होता है, देखिए यहाँ से पावर सप्लाई यहाँ पे आती है, ठीक है। यहाँ पे हमने एक वायर को शॉर्ट करके सीधे ही लेके चले गए हैं, ठीक है। तो क्या होगा, पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते हुए सीधे ही फैन में चला जाएगा, यानी कि पूरा का पूरा वोल्टेज फैन को चली जा रही है, ठीक है। यहाँ पे कोई भी वोल्टेज ड्रॉप नहीं हो रहा। तो जैसे ही पूरा वोल्टेज फैन को मिलता है तो क्या होगा, हमारा जो फैन है वो हाई स्पीड में घूमने लगता है, ठीक है दोस्तों। तो I hope कि आपको ये video pasand आया होगा। दोस्तों यदि आपको ये video pasand आए तो प्लीज़ इस video पर लाइक कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ इस video को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस video को देखने के लिए धन्यवाद।